नमस्कार, आज की इस वीडियो में कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं। A House for Mr. Biswas, ये आपके सिलेबस में है। वी एस Naipaul का उपन्यास है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। Who is Dehuti? तो देहुती एक कैरेक्टर है इस उपन्यास में, और जो चार ऑप्शंस हैं उनमें सही ऑप्शन है मिस्टर विश्वास सिस्टर, यानी मिस्टर विश्वास की बहन है। Who is Tarzan? ये मिस्टर विश्वास का डॉग है। Where does Howard go for study? तो इसका सही जवाब है ऑक्सफोर्ड। फिर फोर्थ क्वेश्चन देखिए, what is the suppose reason for Mister Biswas going to Port of Spain? तो mister Biswas Port of Spain क्यों जाते हैं? टू सी अ डॉक्टर, एक डॉक्टर से मिलने। Next fifth question, how does Mister Biswas relationship with Shama begin? तो शमा के साथ मिस्टर विश्वास का रिलेशन कैसे शुरू होता है? He leaves her a love note, तो वो उनके लिए एक प्रेम पत्र छोड़ते हैं। Sixth question, a pandit advise that Mister Biswas be kept away from what? तो पंडित ने सलाह दी थी कि मिस्टर विश्वास को किस चीज़ से अलग रखा जाए? तो सी, पानी से अलग रखा जाए। With whom does Dehuti elope? तो देहुती जो मिस्टर विश्वास की बहन है वो किसके साथ भाग जाती है? तो जो सही ऑप्शंस है, मतलब इन चार ऑप्शंस में से सही ऑप्शन है रामचंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of the newspaper for which Mister Biswas works? यानी उस न्यूज़पेपर का नाम क्या है जिसके लिए मिस्टर विश्वास काम करते हैं, उसका नाम सेंटिनल है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, वैसे तो ये सभी क्वेश्चंस अपने आप में इंपॉर्टेंट हैं। फिर देखिए ninth question, where does Mister Biswas encounter a Chinese receptionist? तो एक चाइनीज रिसेप्शनिस्ट से मिस्टर विश्वास की मुलाकात कहाँ होती है? द डॉक्टर्स, तो डॉक्टर के यहाँ। How does Mister Biswas father die? Mister Biswas के पिता की मृत्यु कैसे होती है? ड्राउनिंग, डूबने से। Who is the Scarlet Pimpernel? तो ये मिस्टर विश्वास के लिए ही यूज हुआ है। Next question, who is Anand? Anand कौन है? मिस्टर विश्वास सन, उनका बेटा। Who is the author of A House for Mr. Biswas? तो ये आप जानते ही हैं, वी एस Naipaul का लिखा हुआ उपन्यास है। फिर what was the name of Mister Biswas daughter? Mister Biswas की बेटी का नाम क्या था? सावी, याद रखने हैं आपको। Who is Tara's husband? तारा के पति कौन है? अजोधा हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who owns the Bon Esperance grocery? तो ये मिस्टर विश्वास की है। फिर who is मिसरी? ये एक जर्नलिस्ट हैं। फिर how does Mister Biswas first come into contact with the Tulsi family? तो तुलसी फैमिली से कैसे कांटेक्ट में आते हैं मिस्टर विश्वास? साइन पेंटिंग, वो उनके लिए साइन बोर्ड पेंट करने जाते हैं।
फिर what job is Mister Biswas fired from in the prologue? तो प्रोलॉग में मिस्टर विश्वास किस जॉब से बर्खास्त होते हैं? Reporter for the Trinidad Sentinel. तो अभी नाम आया था, मैंने आपसे कहा था कि बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो सेंटिनल के लिए रिपोर्टर के रूप में काम करते थे और उससे बर्खास्त होते हैं। फिर to whom Naipaul dedicated the novel A House for Mr. Biswas. ये उपन्यास A House for Mr. Biswas किसको डेडिकेटेड किया, डेडिकेट किया था, यानी समर्पित किया था वी एस Naipaul ने? His father, अपने पिताजी को। ये एक दूसरी बुक है जिसमें कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और दिए हुए हैं, तो इनको भी एक बार देख लीजिए। Which of the following nationalities does V S Naipaul belong to, यानी वी एस Naipaul की नेशनलिटी क्या है, राष्ट्रीयता क्या है, तो वो ट्रिनिडाडियन है। फिर देखिए the full form of V S Naipaul is, यानी वी एस Naipaul का पूरा नाम क्या है ये ज़रूर याद रखिएगा, सर विद्याधर सूरज प्रसाद Naipaul, ये उनका पूरा नाम है। फिर Naipaul's most famous work A House for Mr. Biswas is primarily set in which country. तो ये जो उपन्यास है इसकी सेटिंग उसी देश में है जिसमें वो रहते हैं, यानी कि ट्रिनिडाड, ट्रिनिडाड एंड टोबैगो है, पूरा देश का नाम है। What literary genre is V S Naipaul best known for? तो कौन सा लिटरेरी जॉनरा है जिसके लिए वी एस Naipaul सबसे अच्छे से जाने जाते हैं? तो वो पोस्ट कॉलोनियल लिटरेचर के लिए जाने जाते हैं। फिर in 2001 V S Naipaul was awarded the Nobel Prize in literature for his compelling narrative style and exploration of identity and exile. तो ये जो क्वेश्चन है इसकी जो ईयर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वी एस Naipaul को नोबेल प्राइज़ 2001 में मिला और ये क्वेश्चन कह क्या रहा है? For his compelling narrative style, यानी उनकी जो वर्णनात्मक शैली है वो कंपेलिंग है, यानी आपको लाइक करने पर मजबूर कर देती है। Exploration of identity and exile, तो वो अपनी आइडेंटिटी एक पहचान होती है, एक्सप्लोर माने उसको तलाश करना, तो अपनी पहचान की तलाश में, और एग्जाइल एक देश निकाला होता है, एकाकीपन होता है, आप अपने आप को एलिनेटेड फील करते हैं, तो ये सारी टेंडेंसीज हैं मॉडर्न सोसाइटी की, तो वो ही सारी टेंडेंसीज को वो डिस्क्राइब करते हैं अपने उपन्यासों में, अपनी लिटरेचर में। तो इन सारी चीज़ों के लिए उनको नोबेल प्राइज़ मिला था 2001 में, ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of Naipaul's famous famous travelogues explores his journeys in India. तो Naipaul का कौन सा प्रसिद्ध ट्रैवलॉग होता है? यात्रा वृतांत। तो उनकी यात्राओं के बारे में बताता है जो उन्होंने भारत में की थी, तो वो है एन एरिया ऑफ डार्कनेस।
फिर seventh question, what was the title of V S Naipaul's breakthrough novel published in 1961? तो 1961 में ये उपन्यास उनका पब्लिश हुआ था, A House for Mr. Biswas. Eighth question, which prestigious literary award did Naipaul win in 1971 for his novel In a Free State? तो इस उपन्यास के लिए 1971 में उन्होंने मैन बुकर प्राइज़ जीता था। ये जानना भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोबेल प्राइज़ वाला क्वेश्चन है, वो ज़रूर याद रखिएगा। फिर देखिए, what national honour did Naipaul receive from Trinidad and Tobago in 1990? तो 1990 में ट्रिनिडाड टोबैगो से उनको ट्रिनिटी क्रॉस मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the highest British honour that V S Naipaul received in 1990? 1990 में उनको और क्या चीज़ मिली? Knight Commander of the Order of the British Empire. तो नाइट की उपाधि मिली थी और इसीलिए उनको सर विद्याधर कहा जाता है। तो सर की उपाधि उनको नाइट की उपाधि मिली थी। जिनको नाइट की उपाधि मिलती है उनको सर कहा जाता है। रविन्द्रनाथ टैगोर को भी मिली थी, जो उन्होंने जलियांवाला बाग कांड के बाद वापस कर दी थी। फिर देखिए, how many books did V S Naipaul publish during his writing career spanning over 50 years? तो 50 सालों के अपने कैरियर के दौरान उन्होंने कितनी प्रकाशित की किताबें? मोर देन 30, 30 से ज़्यादा। फिर which of the which of Naipaul's novels is characterised as a comic portrayal of life in Trinidad? तो वी एस Naipaul के किस उपन्यास के बारे में कहा जाता है कि वो ट्रिनिडाड की जो ज़िंदगी है उसका एक कॉमिक पोर्ट्रेयल है, यानी जो उन्होंने चित्रित किया है वहाँ की लाइफ को कॉमिकली चित्रित किया है। तो ये हाउस फॉर मिस्टर विश्वास के बारे में ही कहा जाता है, इसी उपन्यास के बारे में जो आपके सिलेबस में है। फिर Naipaul's writing often explores themes of, तो Naipaul का जो लेखन है उसमें अक्सर कौन सी थीम्स होती हैं, विषय वस्तु होती हैं? आइडेंटिटी, एलिनेशन एंड ट्रैवल। तो ये उनकी थीम्स होती हैं। फोर्टीन्थ क्वेश्चन देखिए, in what year did V S Naipaul move to Oxford to pursue his study? तो 1950 में वो ऑक्सफोर्ड गए थे अपना अध्ययन करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what was the title of the first published book written by V S Naipaul in 1955? तो जो पहली किताब थी वी एस Naipaul की उन्नीस सौ पचपन में प्रकाशित हुई, उसका नाम था Miguel Street. Next, who was Margaret Murray Gooding in V S Naipaul's life? तो ये कौन थी उनकी लाइफ में? His mistress for 25 years, 25 वर्षों तक उनकी प्रेमिका रही हैं। What inspired the character of Mohan Biswas in the novel? तो इस उपन्यास में मोहन विश्वास का जो कैरेक्टर है वो किससे प्रेरित है? V S Naipaul's own life and experiences. तो ये वी एस Naipaul के खुद की ज़िंदगी और अनुभवों से प्रेरित है।
फिर एटीन्थ देखिए, which of the following statements best describes Mohan Biswas professor profession in और वोकेशन इन द नॉवल. तो मोहन विश्वास का जो व्यवसाय है इस उपन्यास में उसको कौन सही से डिस्क्राइब करता है? तो वो है a sign board painter, grocery store proprietor, यहाँ थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक है, पी आर ओ होना चाहिए, ड्राइवर एंड रिपोर्टर। फिर उन्नीसवां सवाल देखिए, which character in the novel is based on Deputy Naipaul. तो जो शमा का कैरेक्टर है वो इन पर बेस्ड है। फिर which character in the novel is the sister of Mohan Biswas. तो इस उपन्यास में मोहन विश्वास की sister of Mohan Biswas mother, अच्छा मोहन विश्वास की माँ की जो बहन है, क्योंकि मोहन विश्वास की बहन का नाम तो पहले ही आ गया, और उनकी माँ की बहन है जिसका नाम है तारा। तो ये भी इम्पोर्टेंट कैरेक्टर, सभी कैरेक्टर इम्पोर्टेंट हैं अपने आप में। What is the Pandit prophesies about Mohan Biswas when he is born. तो पंडित एक भविष्यवाणी करते हैं मोहन विश्वास के बारे में जब वो पैदा होते हैं, तो वो भविष्यवाणी है he will be a leisure, a spendthrift, possibly a liar as well. तो वो पंडित का कहना है कि वो विलासी रहेंगे, व्यभिचारी रहेंगे और बहुत खर्चीले रहेंगे और झूठे भी रहेंगे, यानी उनका कैरेक्टर बड़ा ख़राब होगा अपनी ज़िंदगी में। फिर देखिए, what is Mister Biswas primary aspiration in the novel. इस उपन्यास में मिस्टर विश्वास की जो एस्पिरेशन है, मतलब इच्छा है, वो क्या है? To build a house of his own, यानी अपना खुद का घर बनाना, सिंबलाइजिंग his independence, जो कि उनकी स्वाधीनता का प्रतीक होगा, है ना। खुद का घर होना एक स्वाधीनता का प्रतीक होता है। अक्सर स्त्रियों के नाम पे घर नहीं होते हैं हमारे समाज में, क्योंकि अगर घर उनके नाम पे होगा तो वो इंडिपेंडेंट फील करेंगी, इसलिए ज़्यादातर जो मकान होते हैं वो पुरुषों के नाम पे होते हैं। तो यहाँ भी मिस्टर विश्वास अपना एक घर बनाना चाहते हैं ताकि वो इंडिपेंडेंट फील करें। फिर देखिए, how many children does Mister Biswas have with his wife Shama in the novel. तो शमा और मिस्टर विश्वास के कितने बच्चे हैं इस उपन्यास में? फोर, चार बच्चे हैं। अभी मैं एक समरी और अपलोड करूँगी, कोशिश करूँगी जल्दी, तो उसमें इन चारों बच्चों के नाम और, और भी कुछ डिटेल्स होंगी जो मैं आपको देने की कोशिश करूँगी। वैसे उनकी बेटी सावी है, बेटा आनंद है, और जो सबसे छोटी संतान है वो कमला है, और एक और बच्चा है उसका मुझे अभी फ़िलहाल याद नहीं आ रहा, नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी।
In A House for Mr. Biswas what unusual circumstances surround Mohan Biswas birth तो इस उपन्यास में क्या अनयूजुअल माने असामान्य परिस्थितियाँ हैं जो मिस्टर विश्वास के जन्म पर होती हैं। He was born with six fingers तो उनकी छः उंगलियाँ थीं। तो ये तो कोई ऐसी अनयूजुअल चीज़ नहीं है वैसे, काफ़ी बच्चों की होती हैं, ऋतिक रोशन की भी हैं। तो <laughs> फिर देखिए what responsibility was Mr. Biswas given in the beginning before the death of his father in A House for Mr. Biswas तो इस उपन्यास में मिस्टर विश्वास को क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है? Caring for a calf belonging to their neighbour यानी उनको एक बछड़े की देखभाल करनी है जो उनके पड़ोसी का है। फिर what happens to Mr. Biswas father Raghu when he dives into the stream to search for his son तो मिस्टर विश्वास के पिता रघु को क्या हो जाता है जब वो अपने बेटे की तलाश में स्ट्रीम में कूद जाते हैं तो he drowns in the stream वो धारा में डूब जाते हैं। फिर what vocation is Mr. Biswas initially sent to study under the guidance of the Pandit Jairam तो पंडित जयराम की गाइडेंस में उनको क्या पढ़ने के लिए भेजा जाता है? हिंदू पंडित, यानी उनको जो पंडित बनने के लिए क्वालिफिकेशन चाहिए, शास्त्रों का अध्ययन किया हुआ होना चाहिए, संस्कृत आनी चाहिए, श्लोक आने चाहिए, मंत्र आने चाहिए तो वो सारी चीज़ें अध्ययन करने के लिए भेजा जाता है। तो जिनके साथ भेजा जाता है वो पंडित जयराम हैं और इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है, आपके लिए क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। Why does Mr. Biswas move to the settlement known as the Chase with Shama तो इस सेटलमेंट में वो क्यों जाते हैं शमा के साथ? He wants to escape the Tulsis क्योंकि वो तुलसीज की जो फैमिली है उससे एस्केप करना चाहते हैं, बचना चाहते हैं। फिर what was Mr. Biswas profession while living in the barracks among plantation workers in Greenvale तो मिस्टर विश्वास का क्या प्रोफेशन था, क्या काम था जब वो बैरक्स में रह रहे थे ग्रीनवेल में? तो उनका काम था ओवरसियर का। फिर what leads to Mr. Biswas return to Hanuman House तो मिस्टर विश्वास हनुमान हाउस में क्यों वापस आते हैं? A storm that destroys his house in Greenvale क्योंकि ग्रीनवेल में जो उनका घर है वो नष्ट हो जाता है एक तूफान की वजह से। तो ये थे कुछ क्वेश्चंस वैसे अभी आप ये तीन नाम तो नोट कर लीजिए। सावी उनकी बड़ी बेटी है मिस्टर विश्वास की। कई बार ये एग्ज़ाम में आया है क्वेश्चन, इसलिए मैं आपको स्पेशली नोट करवा रही हूँ, है ना। सावी उनकी बेटी का नाम है, आनंद उनके बेटे का नाम है, दोनों का नोट कर लीजिए। और कमला उनकी सबसे छोटी संतान है। तो ये तीनों क्वेश्चन कई बार एग्ज़ाम में देखे हैं मैंने, तो ज़रूर नोट कर लीजिए इन तीनों चीज़ों को। अच्छा, मैं एक और वीडियो इस पर अपलोड करने की जल्दी कोशिश करूँगी। ये वीडियो यहीं समाप्त करूँगी। धन्यवाद।